जय हिंद प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Educare current affairs में। और आज हम डिस्कस करेंगे बैंकिंग अवेयरनेस की इस क्लास में all about the S P M C I L and B R B N M P L. क्या है ये दोनों कंपनीज, कब की इनकी स्थापना हुई थी, कहाँ कहाँ पर है इनकी प्रिंटिंग मशीन्स और कहाँ कहाँ पर है इनके सिक्कों की ढलाई मशीनें, बिल्कुल सभी को डिटेल में जानेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे आने वाली क्लासेज में हम बैंकिंग अवेयरनेस को कंप्लीट कवर करने वाले हैं, जो आपके आने वाले हर एग्जाम, चाहे वो ibps का हो, चाहे एस बी आई का हो, चाहे rbi का, या फिर इनसे SPMCIL या R B R B N M P L से रिलेटेड ही कोई एग्जाम क्यों ना हो, सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट सेशन है। अगर आपको इनकी PDF चाहिए तो आप Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं। Telegram चैनल पर जुड़ने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यूज़र आईडी और लिंक दिया गया है, आप वहां से जुड़ सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे की क्लास की ओर। आगे की क्लास में हम डिस्कस करेंगे इन दोनों कंपनीज के बारे में, SPMCIL और BRBNMPL। इनकी फुल फॉर्म बनती है securities printing and minting corporation of India limited. BRBNMPL की फुल फॉर्म बनती है भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड। दोनों को डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं आगे। About SPMCIL, Securities Printing and Minting Corporation of India Limited. SPMCIL जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत आती है, यानी ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सब्सिडरी है, ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की सब्सिडरी नहीं है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है कि SPMCIL ministry of finance के अंतर्गत आती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंतर्गत नहीं आती है। SPMCIL की टोटल 9 यूनिट्स है पूरे देश भर में, जिसमें 4 प्रेसेज है जो कि नोट छापने का काम करती है और सिक्योरिटीज छापने का काम करती है, जिसमें 2 करेंसी प्रिंटिंग का काम करती है और 2 सिक्योरिटीज प्रिंटिंग का काम करती है। 4 है मिंट्स, यानी सिक्कों की ढलाई होती है, वह 4 जगह हैं पूरे देश भर में, इनको आगे जानेंगे। और एक पेपर मिल है, जो नोट्स में पेपर यूज़ होते हैं, जो सिक्योरिटीज़ में पेपर यूज़ होते हैं, उनमें जो यूज़ होने वाला पेपर है वह इन इस पेपर मिल में बनाया जाता है। तो जानेंगे इसके बारे में, कहाँ पर है इसके, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कहाँ पर छपाई होती है पेपर्स की और कहाँ पर यानी कब इसकी स्थापना हुई थी। तो 4 प्रेसेस जो कि SPMCIL के अंतर्गत आती है, SPMCIL के अंतर्गत जो आती है, उनमें से 2 नोट बनाने का काम करती है, नोट की छपाई का काम करती है और 2 सिक्योरिटीज़ प्रिंटिंग करने का काम करती है। यानी पूरे देश में 4 नोट मुद्रण प्रेसेस है, जिसमें से 2 S M S P M C L के अंतर्गत आती है और 2 B R B N M P L के अंतर्गत आती है, जिसे हम आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन 4 प्रेसेस है SPMCIL के अंतर्गत, जिसमें से 2 नोट मुद्रण का काम करती है और 2 सिक्योरिटीज़ प्रिंट करने का काम करती है। जो नोट बनाने का काम करती है वह एक तो नासिक महाराष्ट्र में और एक देवास मध्य प्रदेश में है। एक तो नासिक महाराष्ट्र में है और एक देवास मध्य प्रदेश में है। और बाकी की जो 2 नोट, नोट प्रेसेस है उनको हम आगे डिस्कस करेंगे। 2 सिक्योरिटीज प्रिंटिंग मशीन्स है जो कहाँ कहाँ पर है, एक तो नासिक महाराष्ट्र में है और एक हैदराबाद तेलंगाना में है। एक तो नासिक महाराष्ट्र और एक हैदराबाद तेलंगाना में है। 2 सिक्योरिटीज प्रिंटिंग मशीन है, इन दोनों को याद रख लीजिए।
क्योंकि SPMCIL की एक जो नोट बनाने की और सिक्योरिटीज़ बनाने की दोनों एक ही जगह पर है, एक मशीन तो और एक हैदराबाद में है, और जो नोट बनाने की वह कहाँ पर है, देवास मध्य प्रदेश में है। इसे आगे बिल्कुल अपने कंसेप्ट को आगे क्लियर करेंगे। इससे पहले हम मिंट्स के बारे में जान लेते हैं कि सिक्कों की ढलाई कहाँ कहाँ पर होती है। जो सिक्कों की ढलाई होती है उस जगह को बोला जाता है इंडियन गवर्नमेंट मिंट्स, जिन्हें इंडियन गवर्नमेंट मिंट्स भी कहा जाता है। एक नंबर का प्रश्न पूछा जा सकता है कि मिंट्स को क्या कहा जाता है, तो इंडियन गवर्नमेंट मिंट्स भी कहा जाता है। ये आपको पता ही है कि जो मिंट्स, जो सिक्के की ढलाई होती है वो SPMCIL के अंतर्गत आती है, और SPMCIL किसके अंतर्गत आती है, ये ministry of finance government of India के अंतर्गत आती है। तो सिक्कों की ढलाई कहाँ कहाँ पर होती है? एक तो मुंबई महाराष्ट्र में होती है, एक हैदराबाद तेलंगाना में होती है, एक कोलकाता वेस्ट बंगाल में होती है, एक नोएडा उत्तर प्रदेश में होती है। तो चार मिंटिंग की जो ढलाई की जो जगह है इनको याद रख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट बनती है। अब बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में SPMCIL के बारे में। तो जो नासिक और देवास जो फैक्ट्रीज़ है, ये दोनों जो SPMCIL के अंतर्गत आती है, SPMCIL के अंतर्गत जो आती है वह मोर देन 40% जो करेंसी है वह प्रिंट करती है। नासिक और देवास दोनों factories more than 40% total currency यानी प्रोड्यूस करती है, बनाती है। और SPMCIL की स्थापना हुई थी 2006 में। 2006 में SPMCIL की स्थापना हुई थी और 1995 में BRBNMPL की स्थापना हुई थी, जिसे हम आगे पढ़ेंगे। हेडक्वार्टर कहाँ पर है SPMCIL का? तो securities printing minting corporation India limited का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। कहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है? न्यू दिल्ली में है। पेपर मिल की बात करें तो पेपर मिल की स्थापना हुई थी 1968। पेपर मिल की स्थापना कब हुई थी? 1968 को पेपर मिल की स्थापना हुई थी। और पेपर मिल का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? होशंगाबाद मध्य प्रदेश में है। Super important exam point of view से होशंगाबाद मध्य प्रदेश में क्या स्थित है? पेपर मिल स्थित है। पेपर मिल किसके अंतर्गत आती है? क्या BRBNMPL के अंतर्गत आती है? नहीं, ये SPMCIL के अंतर्गत आती है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत आती है। बढ़ते हैं आगे, अब बात करते हैं BRBNMPL के बारे में। बाहर अबाउट भारतीय भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड, इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये आती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंतर्गत। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की सब्सिडरी है, one of the five subsidiaries Bharatiya reserve bank note मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड BRBNMPL, जो कि दो यूनिट्स रखती है पूरे देश भर में, जो कि सिर्फ और सिर्फ नोट बनाने का काम करती है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया कि SPMCIL भी दो नोट मुद्रण प्रेस रखती है, जिसका क्या नाम है, जिनका क्या नाम है? देवास और नासिक, देवास और नासिक। लेकिन BRBNMPL के अंतर्गत जो आती है जो नोट मुद्रण प्रेसेस, वो कौन कौन सी है? मैसूरू जो कि कर्नाटका में है और सालबोनी जो कि वेस्ट बंगाल में है। इसमें आपको कंफ्यूज होने वाली चीज़ क्या है, वो ये है कि देखिए, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, मैं आपको स्ट्रेट बात बताता हूँ, उसे आप समझने की कोशिश कीजिए। इंडिया में सिर्फ और सिर्फ चार प्रिंटिंग प्रिंटिंग मशीन है जो कि नोट बनाती है, नोट बनाती है, जिसे आप याद करने की ट्रिक है M S Dhoni, M S Dhoni, इसे याद रख लीजिए, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। एम एस जो आती है वो आती है B R B N M P L के अंतर्गत, और धोनी वाला जो डी और एन है वह किस में आता है, S M P I C L के अंतर्गत आता है। मैसूरू सालबोनी, ये हो गया मैसूरू सालबोनी जो कि B R B N M P L के अंतर्गत आता है। धोनी में डी और एन को उठाइए, देवास और नासिक, देवास और नासिक ये किसके अंतर्गत आता है, S P M C I L के अंतर्गत आता है। एग्जाम का क्या प्रश्न पूछा गया था, एग्जाम में पूछा गया था कि इनमें से कौन सी, इनमें से कौन सी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की प्रिंटिंग मशीन है, तो आंसर था देवास और नासिक, इन दोनों में से एक था, तो आंसर दोनों में से एक था देवास और नासिक। अगर पूछा जाए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की प्रिंटिंग मशीन कौन सी है, तो मैसूरू और सालबोनी। और पूछा जाए कितनी प्रिंटिंग मशीन से नोट बनाने की, तो चार है, एम एस धोनी, मैसूरू, सालबोनी, देवास और नासिक। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं B R B N M P L के बारे में। तो इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। B R B N M P L की स्थापना हुई थी नाइनटीन नाइन्टी फाइव, उन्नीस सौ पचानवे नाइनटीन नाइन्टी फाइव में B R B N M P L की स्थापना हुई थी। और 2006 में किसकी स्थापना हुई थी, S M P C I L की स्थापना हुई थी। कुछ फैक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं जो इन दोनों से हटकर है लेकिन इंपॉर्टेंट है। चार बैंक नोट फ्रेशेस हैं, मैसूरू, सालबोनी, देवास और नासिक। एम एस धोनी से याद कर सकते हैं जो मैंने आपको बता दी। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया है कि देवास और नासिक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, मैसूरू और Salboni reserve bank of India की। बात करते हैं कि नोट्स कौन-कौन बनाता है और सिक्के कौन-कौन बनाता है। तो रिजर्व, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक रुपये का नोट छोड़कर सारे नोट बनाता है। एक रुपये का नोट नहीं बनाता रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, बाकी सारे नोट्स कौन बनाता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, बाकी सारे notes reserve bank of India बनाता है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक रुपये का नोट बनाता है और सारे सिक्के बनाता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत एक रुपये का नोट और ऑल द कॉइन्स बनाए जाते हैं। इसे ये एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि एक रुपये के नोट पर किसका सिग्नेचर होता है, तो फाइनेंस सेक्रेटरी का। किसका? फाइनेंस सेक्रेटरी का एक रुपये के नोट पर सिग्नेचर होता है। और एक रुपये के अलावा जितने भी नोट्स हैं उस पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर के सिग्नेचर होते हैं। ये भी आप याद रख लीजिए। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो RBI एक्ट 1934 है, क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी 1935 में, तो इसका एक्ट जो बना था 1934, इसके according reserve bank of India दस हज़ार रुपये से ऊपर का नोट प्रिंट नहीं कर सकता, दस हज़ार रुपये से ऊपर का नोट प्रिंट नहीं कर सकता। और दूसरा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की फाइनेंस मिनिस्ट्री के लिए भी एक नियम है कि कॉइनेज एक्ट 2011, कॉइनेज एक्ट 2011, इसके अकॉर्डिंग एक हज़ार रुपये से ऊपर का सिक्का रिलीज़ नहीं किया जा सकता, एक हज़ार रुपये से ऊपर का सिक्का रिलीज़ नहीं किया जा सकता। यह है कॉइनेज एक्ट 2011 के अनुसार।
तो ये था बैंकिंग अवेयरनेस की क्लास में हमने पढ़ा कि all about the S P M C I और B R B N M P L क्या चीज़ है। कम से कम टाइम में हमने कम मैक्सिमम गेन किया, तो होप इसमें से एक ना एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेगा और आप बिल्कुल करेक्ट आंसर करके आएंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बैंकिंग अवेयरनेस की क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।